महराष्ट्र में CMKCR का हल्ला बोल तुलंगाना के बाहर की पहली रैली मोधी सरकार पर जम कर साधा निश्वाना अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाब को लेकर तैयारियां शुरू हो चुकी है बीजेपी ने दिल्ली में राष्ट्र कार्यकारणी की बैठक से जोहां चुनाब की तैयारियों को लेकर कार्यकरताओं को आगे की रन्नीती बताई तो वहीं विपक्षी दलों ने भी बीजेपी को टक कर देने के लिए तैयारियां शुरू कर दी है इसी कड़ी में तैयलंगाना के मुख्यमंत्री केच चंदरशेखर राव ने महराष्ट के नांदेड में जंसभा को संबोधित किया आम चुनाब से पहले तैयलंगाना के बाहर ये उनकी पहली रैली है जुसके साथ ही तीसरा मूर्चा बनाने की कबायद भी शुरू हो चुकी है उन्होंने कहा कि ये दुख की बात है कि महराष्ट में सबसे ज़्यादा किसान आत्मत्या कर रहे हैं 75 साल के आज़ादी के बाद इतने मुक्य मंत्री इतने पार्टिया इतने सरकारे इतने प्रदान मंत्री बनने के बाद आज देश में ना पीने को पानी मिलता है ना सिंचाई को पानी मिलता है ना बिज़ी मिलता है यह क्या दिया नहीं जा सकता कि है उसकी इन चीजों की उपलती नहीं है चेकर क्या है इस चीज को समझना है हम समझ के भी ना समझ नहीं रहना चाहिए एक बार समझ में आया तो यह जुट होना चाहिए मेरा इतना ही बात है आज के समय बड़ा दुख होता है महारास्टर राज में सुपसे ज़्यादा किसान आत्मा अच्चा कर रहे क्या कारण है क्या बात है क्या अगर करके सुचिए नांदेड में जन्सभा को संबोधित करते हुए केसियार ने कहा कि राजनितिक दल और नेता चुनाब में जीत रहे हैं लेकिन लोग हार रहे है इसलिए बियारेस का नारा है अब की बार किसान सरकार अगर हम एक जुठ होते हैं तो ये असंभव नहीं है केसियार ने कहा अब हमें राष्ट उस्तर पर जाना है अब एक बड़ा बदलाब चाहिए कई लोग आते हैं और लंबा लंबा भाशन दे कर चले जाते हैं मन की बात करके चले जाते हैं 75 साल बाद भी देश को पानी बिजली नहीं मिल रहा है देश में खाली भाशन चल रहा है किसान पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है आपको बता दें कि महराष्ट के नांदेड में केसियार भारत और राष्ट समिती के बैनर तले रैली कर रहे हैं KCR की इसके बाद देश के दूसरे हिस्तों में भी रैली करने की योजना है इस ख़बर में फिलाल इतना ही ताज आपडेट के लिए बने रहें One India Hindi के साथ